तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कक्षा बारह इतिहास पाठ नंबर तेरह। पाठ का नाम है महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन। चलो शुरू करते हैं। आज आपको MCQ मिलने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, बहुत ही छोटी सी वीडियो होने वाली है। हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ कि ये जो Question Answer है MCQs वाले, ये लिखे हुए मिलेंगे, साथ में वीडियोस भी है, तो पेज और Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो ज़रूर से चेकआउट कर लेना। और हाँ, कि अगर कोई क्वेश्चन ऐड करना होगा तो वो इस साइट के ऊपर ही होगा, पेज के ऊपर ही होगा, तो वहाँ से एक बार ज़रूर से विजिट कर लेना। अगर कोई नया क्वेश्चन ऐड अप होता है, बाद में वीडियो देख रहे हो आप बाई मिस्टेक, तो कोई दिक्कत नहीं है, इस पे जाके देख लेना कि कौन से क्वेश्चंस नए ऐड किए गए हैं। हर साल अपडेट होते रहेंगे ये क्वेश्चंस और साथ में जो है बदलते भी रहेंगे। चलो अब शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम कब पास हुआ था? 1935 ईस्वी में। ये जो है ना, एक चीज़ बता देता हूँ, लास्ट के जो तीन चैप्टर्स हैं आपके लास्ट वाले 13, 14 और 15, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स में। इनमें से सबसे ज़्यादा MCQs हमें देखने को मिलते हैं। साथ में जो है पहला चैप्टर है आपकी बुक का, तो वो वाले, बाकियों में बीच में तो ठीक ठाक ही आते हैं, इनमें से बहुत ज़्यादा बार पूछे गए हैं, कई बार तो दो दो MCQs आ जाते हैं एक ही चैप्टर से, तो ये भी होता है। तो लास्ट वालों पे थोड़ा अच्छा ध्यान रखना आप। गांधी जी ने दांडी यात्रा जो की थी वो कहाँ से शुरू करी थी? साबरमती आश्रम से। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। चोरा चोरी, चोरी चोरा अलग अलग लिखा जाता है, बाकी ज़्यादातर हमने देखा है चोरी चोरा लिखा जाता है, हम बोलते हैं इसको चोरा चोरी है, लेकिन यह है चोरी चोरा। ये जो घटना है ये कब हुई थी? फरवरी 1922 ईस्वी में। दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1931 में हुआ था ये। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू किया? 1940 में। अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई? 1915 में। 1911 ईस्वी में, 1911 ईस्वी से पहले भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? कलकत्ता। यानी कि शुरुआत में जो है ना कलकत्ता राजधानी हुआ करती, बाद में इन्होंने दिल्ली बना दी थी। महात्मा गांधी की दांडी यात्रा कब शुरू हुई? 12 मार्च 1930 को। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 में हुई। किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ? लखनऊ, लखनऊ अधिवेशन था वो। भारत के अंतिम अंग्रेज वॉइसरॉय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। पूना समझौता कब हुआ? 1932 में हुआ। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, ये गाना किसने लिखा था? मोहम्मद इकबाल ने। देखो ये क्वेश्चन जो है ना हरियाणा बोर्ड में बहुत बार पूछे गए हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से काट दिए गए हैं क्योंकि वो बार बार रिपीट हो रहे थे। सो याद रखने पड़ेंगे ये नाम वाम जो भी कुछ आ रहे हैं इनमें।
मुस्लिम लीग का संस्थापक किसे माना जाता है? सर सैयद अहमद खां को। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? ये तो वैसे भी सबको पता होगा, अमृतसर के अंदर हुआ था ये। लॉर्ड मिंटो से मिलने वाले मुस्लिम शिष्टमंडल का अध्यक्ष कौन था? सर आगा खां। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को निम्नलिखित में से किस योजना की घोषणा की गई थी? माउंटबेटन योजना। बड़ा ही अजीब नाम है। महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? अगर आपको ये नहीं पता तो ना ना, आप, आपके बस की नहीं है पढ़ाई, छोड़ दो फिर तो। दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को। एटलीस्ट ये भी याद ना रहे तो दो अक्टूबर तो याद रह ही जाएगा, तारीख वारीख का देखी जाएगा। आ, एक ऑप्शन तो इकतीस मार्च है, वो तो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है, बाकी आपको पता होना चाहिए अट्ठारह सौ उनहत्तर में हुआ था दो अक्टूबर को। मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग कब करी थी? इस क्वेश्चन को ढूंढने में बड़ी दिक्कतें आई। मार्च 1940 में करी थी। देखो शुरुआती दौर से ही बात उठ रही थी कि पाकिस्तान का भी, भारत का विभाजन करो, पाकिस्तान मुसलमानों के लिए अलग देश बनाओ, लेकिन मुस्लिम लीग ने स्पेशली जो है 1940 में ये बात उठाई कि हमें पाकिस्तान चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना जरूरी है आपको। वैसे भी ऑप्शन इसी हिसाब से बनाया गया ताकि आप भूलो ही ना कि 1940 तो था ही था, बाकी ये देख लो जनवरी फरवरी मार्च दिसंबर क्या था, तो ये मार्च 1940 था। चलो ये थे कुछ MCQ जो पिछले साल के पेपरों में आए हुए हैं। अब वीडियो करते हैं ख़त्म। मैं कवर करने वाला हूं क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक की सभी सब्जेक्ट के वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।